Welcome to the InfoSoft Computer Education Different Applications को Navigate कर सकते हो यहाँ पर सारे Applications की List आपको दिखाई दे रही है For example मैं Open कर रहा हूँ Gtalk And again Back अब Friends यह जो Application है वो मुझे मेरे Home Screen के उपर चाहिए तो इस Application के उपर Tap यानि की Touch करकर Hold करके रखना है और देख सकते हो यहाँ पर Different Sections दिये गए आप इस Application के Shortcut को कहा रखना चाहते हो वहाँ पर आप इसे रख सकते हो अगर आप Swipe करोगे तो Next Screen पर जाएगा Again Touch और इससे आप Next Screen के उपर ले जाना चाहते हो तो वहाँ पर भी आप इसे ले जा सकते हो उसके बाद Friends यह Application Shortcut अगर आपको यहाँ पर नहीं चाहिए तो इसे Touch and Hold उसके बाद उपर यहाँ पर Remove का Command दिया गया इसमें ले जाकर इसे ड्रैक करोगे तो इस Application का Shortcut आपके Home Screen से रिमू हो जाएगा अगेंद Friends, Menu, उसके बाद App Settings अगर आप चाहो तो System Settings में जाकर भी App Settings को एक्सेस कर सकते हो दिख सकते हैं यहाँ पर Apps इसके अदर Friends जितने भी Applications आपने Download किये उन सब की List यहाँ पर दी हुई है अगर आप चाहो कोई Application को मुझे रिमू करना है तो उसे भी आप रिमू कर सकते हो जैसे कि Financial Calculators उसके बाद Uninstall और क्लिक OK So Friends हमारी Application रिमू हो चुकी है अब Friends हम लोग समझते हैं कि Widgets क्या होते है Widgets के लिए मैं जा रहा हूँ All Application और यहाँ पर देख सकते हो Widgets का एक Command दिया गया है उसके बाद Friends एक्जाम्बल के लिए मैं कोई Widgets एड़ कर रहा हूँ जैसे कि Gmail simply touch and hold उसके बाद desired location पर आकर आपको touch को release करना है उसके बाद Gmail आपको पूछ रहा है कौनसे टाइप का folder home screen के उपर आप include करना चाहते हो तो मैं select करूँगा inbox So friends देख सकते हो यहाँ पर Widgets add हो चुका है और इस Widgets के अंदर different emails आप यहाँ पर देख सकते हो अगेन इस पर touch करके रखिए और इसे remove नहीं करना है या move भी नहीं करना है और उसके बाद touch को release कीजिए तो देख सकते हो यहाँ पर इसके resizing handles आ चुके अगर आप चाहो तो इस Widgets को resize भी कर सकते हो there it is और उसके बाद कोई भी blank area पर click कीजिए अगेन फ्रेंड्स मैं एक और विजगेट से अड़ कर रहा हूँ on this screen अगेन एप्लिकेशन उसके बाद मैं अड़ करूँगा contacts उसके बाद android हमें पूछ रहा है कौन से contact को अब यहाँ पर अड़ करना चाहते हो तो हल सेलेक my mother अब फ्रेंड्स यह विजगेट बहुत useful है हम लोग जनरली 5 या 10 लोग ऐसे होते हैं जीने frequently contacts करते हैं तो 5 अलग-अलग screens हमारे पास available हैं तो उन 5 screen में से कोई भी एक screen को हम context के लिए use कर सकते हो तो उस particular एक screen के उपर हम हमारे सारे important contacts यहाँ पर विजगेट की तरह add कर सकते हैं अगें मैं search करूँगा और उसके बाद आपने contact को select कीजिए simply tap again application again contact उसके बाद मेरा friend हमांशू पठेल so friends मैंने मेरे frequently contacted persons को यहाँ पर विजगेट सी तरह add कर दिया है again friends मैं एक blank screen ढूण रहा हूँ there it is again application और इस बाद हम लोग select करेंगे facebook simply touch and hold और उसके बाद इसे यहाँ पर आकर release कीजिए so friends आप अपने सारे friends के status के updates यहाँ पर देख सकते हो उसके बाद friends यहाँ पर next बटन दिया गए again next again next again next so आपके सारे friends के status आप यहाँ से चेक कर सकते हो again application which get section उसके बाद music player touch and hold and release उसके बाद मैं select करूँगा play all तो देख सकते हैं हाँ पर play all का button आचुका है इस पर आप touch करोगे तो directly सारे songs play होना start हो जाएंगे अगें पास अगें बैक in the same manner friends यहाँ पर different widgets दिये गए अब चाहो तोन विचगेट को आड़ कर सकते हो this concludes our session on applications and widgets thank you very much